दोस्तों नमस्कार आप तो जानते ही हैं कि इस चैंबर आफ इंडियन, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजिस MSME हेलपलाइन और मैंने यानि मुकेश महान गुपता ने MSME की पाश्चाला शुरू की थी और दोस्तों आप यहां अपने स्क्रीन पर देखी रहे हैं कि यह MSME की पाश्चाला कितने लोगों द्वारा पसंद की जा रही थी और कितने लोग शायद इसका फाइदा उठा पा रहे थे लेकिन दोस्तों यह कोरोना ने MSME की पाश्चाला में एक बार के लिए तो ब्रेक लगा दिया लेकिन जैसा कि जानते हैं आप सभी कि हम जो भारतिये हैं अपने जज़बे के पक्के हैं यह कोरोना वरोना भाया हमको नहीं डरा पाएगा तो दोस्तों अब इस MSME हेलप लाइं चैंबर ओफ इंडियन माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजिज और मुकेश मोहन गुपता ने डिसाइड किया है कि यह MSME की पाश्चाला जैसे चलती थी उससे भी जाद है जोशे अब यह चलती रहेगी तो दोस्तों आप कहेंगे कि भईया यह MSME की पाश्चाला कैसे चलती रहेगी मोधी जी ने तो कहा है कि भईया कम्प्लीट लॉकडाउन है यह एजुकेशनल इस्टिटूट जो है यह काम नहीं करेंगे अभी पर दोस्तों साथ में उन्होंने यह भी कहा है कि भईया अगर आपको कि प्लीज आप चेंबर ओफ इंडियन माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजिस के मेंबर भी बन जाईए यहां पर मैं डेस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं आप मेंबर्शिप जॉइन कर सकते हैं ऑनलाइन और दोस्तों चेंबर ओफ इंडियन माइक् दोस्तों हमने अब कर लिया है तो दोस्तों इसी कड़ी में पहली MSME की पाश्चाला हो रही है जैम यानि गौवर्मेंट इमार्केट प्लेस के साथ दोस्तों आप तो जानते ही है कि यह जो गौवर्मेंट इमार्केट प्लेस है जिसके लिए मैं पहले भी यहां वीडियो अपलोड कर चुका हूँ इस MSME हेलपलाइन यूट्यूब चैनल पर आप यह आई बटन दबाकर देख सकते हैं जैम के उपर मेरा पूरवा वीडियो अब दोस्तों मैंने यह प्रबंद किया है कि यह जो जैम है जहां पर भारत सरकार के जितने भी टेंडर्स हैं वो इस पर अपलोड होने जरूरी हैं और हम MSME जो हैं वो यहां पर टेंडर भर सकते हैं इस गौर्णमेंट e-marketplace यानि जैम की वेब साइट पर जाकर तो दोस्तों आपके बहुत सारे questions हैं कि भाईया इस पर कौन रेजिस्टर्ट कर सकते हैं अगर रेजिस्टर्ट कर सकते हैं हम MSME तो हम कैसे registration यहां इस पर करें अगर हमने अपना registration कर लिया तो फिर हमको यहां order कैसे मिलेंगी उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा यह जो payments हैं क्या अगर हम इस जैम के थ्रू जैम पोर्टल के थ्रू अगर हम tender कोई submit करेंगे तो उसका payment कितने दिन में हमें मिल सकता है इसका procedure क्या है दोस्तों जो हम MSME हैं हमारे और भी बहुत questions हो सकते हैं इस जैम से related हम जानना चाहते हैं कि भाईया अगर हम जैम के थ्रू जैम पोर्टल के थ्रू अपना tender यहां submit करेंगे तो क्या हम MSME को कुछ turnover में number of years of experience में ऐसा कोई exemption मिलता है क्या क्या MSME अगर जैम के थ्रू कोई tender भरते हैं तो कोई उनको preferential treatment मिलता है क्या क्या जब हम जैम के थ्रू फाइल करेंगे तो हमें earnest money deposit यानि EMD और tender document में कोई छूट मिलती है क्या इसमें registration कराने के लिए कौन-कौन से documents जरूरी होंगे दोस्तो ऐसे अंगिनत questions हैं हम MSME के मन में हम ये भी जानना चाहते हैं कि क्या traders भी इस jam portal को use कर सकते हैं तो दोस्तो इसके लिए अब MSME की पाश्चाला में आ रहे हैं श्री तलीम कुमार जी जो है CEO आफ जैम मिस्टर संजे जोजफ जो ट्रेनिंग के head है जैम में और साथ में मिस्टर अकिल जिंदल जो आपको बताएंगे ट्रेनिंग देंगे यहां MSME की पाश्चाला में पूर जवाब है दोस्तों यह जो वेबिनार होगी यहां पर आप रेजिस्ट्रेशन करवा लिएगा मैं आपको लिंक बहुत जल्दी दे दूँगा आप यहां जो फॉर्म मैं दे रहा हूं आपको डेस्किप्शन में आप भरकर मुझे डिटेल दे दीजेगा हम और मेरी जो टी उसको आप कैसे जोइन कर सकते हैं तो दोस्तों जल्दी से चैंबर की रेजिस्ट्रेशन अगर आप चाहें तो वो ले लीजिए और साथ में मुझे अपने डिटेल भी दे दीजेगा कि आपको इस MSME की पार्शाला का लिंक हम कहां पर भेज दे तो दोस्तों बस समय और दि आप नोट कर लीजेगा बाइस अप्रेल दो हजार बीस समय है साड़े बारह बजे दोस्तों आज के लिए बस इतना इंतजार करूंगा मैं आपका बाइस अप्रेल दो हजार बीस को साड़े बारह बजे इस ऑनलाइन MSME की पार्शाला में तो दोस्तों ऐसी ही और बहुत सा सारी इंफॉर्मिशन जानने के लिए इस MSME हेलप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करते ही यह बैल आइकन दबा दीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है दोस्तों और बैल आइकन नहीं दबाया है दुबारा देख रहे हैं इस MSME हेलप यूट्यूब चैनल को तो पहले इस बैल आइकन को दबाते हैं साथ में इसको लाइक कीजिए और शब्सक्राइब भी कर दीजिएगा आज के लिए बत इतना धन्यवाद नमस्कार